हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। धनबाद में लगेगा रोजगार मेला, 29 अगस्त को ऑफर लेटर बांटेंगे CM hemant soren. सात जिला के दस हजार युवाओं के हाथ होगा रोजगार। 29 अगस्त को मुख्यमंत्री hemant soren धनबाद में होंगे। उनका धनबाद में एक बड़ा कार्यक्रम होना है। उनकी यह यात्रा बेरोजगार युवाओं के लिए महत्वपूर्ण होगा। हाल ही में चाईबासा में ऑफर लेटर देने के बाद अब CM hemant soren धनबाद में युवाओं को ऑफर लेटर देंगे। इस कार्यक्रम के आयोजन को लेकर जिला प्रशासन को पत्र भेजा जा चुका है। मुख्यमंत्री सचिवालय की ओर से यह चिट्ठी भेजी गई है, जिसमें कार्यक्रम के आयोजन को लेकर तैयारियां करने को कहा गया है। इस दिन लगभग दस हजार युवाओं को रोजगार मिलेगा। ऑफर लेटर वितरण का यह कार्यक्रम धनबाद में ही होगा, लेकिन इस कार्यक्रम में उत्तरी छोटा नागपुर के सभी जिले के युवा शामिल होंगे। इस दिन धनबाद के एक हजार से अधिक और सभी जिले मिलाकर लगभग दस हजार युवाओं को ऑफर लेटर दिया जाएगा। इस ऑफर लेटर कार्यक्रम में सह रोजगार मेला श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग आयोजित कर रहा है। इन दिनों CM hemant soren लगातार युवाओं को रोजगार उपलब्ध करा रहे हैं। इसमें सबसे ज्यादा जोर कौशल प्रशिक्षण लिए युवाओं को लेकर है। इन जिलों के युवा होंगे शामिल। इसमें हजारीबाग, कोडरमा, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो, चतरा और रामगढ़ के युवा शामिल होंगे। डीएसपी राजेंद्र दुबे को ईडी ने भेजा समन, चार सितंबर को होगी पूछताछ। विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के बताए जाते हैं करीबी। साहिबगंज में एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने अब वहां के डीएसपी राजेंद्र दुबे को फिर से समन कर दिया है। पूर्व में उनसे इसी मामले में गत वर्ष नौ दिसंबर को पूछताछ हुई थी। अब ईडी ने उन्हें चार सितंबर को पूछताछ के लिए बुलाया है। बताया जा रहा है कि अवैध खनन मामले में ईडी के अहम गवाह रहे विजय हांसदा की गवाही से जो है मुकरने के मामले में भी डीएसपी राजेंद्र दुबे की अहम भूमिका रही है। इन सभी बिंदुओं पर ईडी उनका बयान लेगी। राजेंद्र दुबे को बरहेट विधानसभा क्षेत्र के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा का करीबी बताया गया है। पंकज मिश्रा अवैध खनन मामले का जो है आरोपित है, जिसे ईडी ने गत वर्ष उन्नीस जुलाई को गिरफ्तार किया था। विहिप व बजरंग दल ने तेईस अगस्त को गुमला बंद बुलाया। राफ ने किया फ्लैग मार्च। गुमला से दस किलोमीटर दूर प्रस्तावित प्रखंड टोटो के शिव मंदिर परिसर में आपत्तिजनक सामान फेंकने वालों पर कार्रवाई नहीं किए जाने से नाराज विश्व हिंदू परिषद व बजरंग दल ने तेईस अगस्त को गुमला जिला बंद बुलाया है। इस संबंध में उपायुक्त के नाम अपर समाहर्ता सुधीर कुमार ने ज्ञापन सौंपा गया है। टोटो के निकटतम थाना घाघरा, सिसई, गुमला व टोटो में जिला पुलिस बल व रैपिड एक्शन फोर्स के संयुक्त तत्वाधान में फ्लैग मार्च निकाला गया। इस मामले के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। डीसी को सौंपे ज्ञापन के संबंध में विहिप के संयोजक मुकेश सिंह ने कहा है कि वर्तमान में हिंदुओं का पवित्र महीना सावन चल रहा है। चौदह अगस्त की सुबह असामाजिक तत्वों द्वारा टोटो के शिव मंदिर में आपत्तिजनक सामान फेंका गया था, जिससे पूजा अर्चना को रोक सके, हमारी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचा सके। फिलहाल प्रशासन द्वारा अड़तालीस घंटा समय लिया गया था ताकि असामाजिक तत्वों को पकड़ा जा सके, लेकिन एक सप्ताह होने के बाद भी किसी भी प्रकार की कार्रवाई नहीं की जा सकी है, जबकि इस मामले में हिंदू समाज के ही एक व्यक्ति को पकड़कर दोषी ठहराया गया है, जिसका प्रशासन के पास कोई प्रमाण नहीं है। यथाशीघ्र हमारे समाज के व्यक्ति को छोड़े, क्योंकि प्रशासन द्वारा मामला को दबाने का प्रयास किया जा रहा है। कहा है कि अगर 22 अगस्त तक कोई कार्रवाई नहीं की गई तो 23 अगस्त को गुमला जिला बंद का आह्वान करेंगे। आरोप प्रत्यारोप के बीच जेपीपी उम्मीदवार ने वापस लिया नामांकन, कहा आजसू को जीत दिलानी है। डुमरी विधानसभा उपचुनाव में झारखंड पीपुल्स पार्टी के टिकट पर खड़े बैजनाथ महतो ने आखिरकार नामांकन वापस ले लिया है। सोमवार को निर्वाची पदाधिकारी तैंतीस डुमरी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र सह अनुमंडल पदाधिकारी मोहम्मद शाहजाद परवेज के समक्ष नाम वापसी का पत्र दिया। नामांकन वापसी के बाद आजसू के केंद्रीय सचिव बैजनाथ महतो ने कहा है कि वे अपनी पार्टी के साथ हैं और पार्टी के उम्मीदवार को पूरा समर्थन रहेगा। गरीब स्टूडेंट्स को सुदेश महतो ने दिया स्टूडेंट्स एक्सप्रेस का तोहफा, कॉलेज जाने के लिए मिलेगी मुफ्त बस सेवा। पढ़ेगा सिल्ली बढ़ेगा सिल्ली मुहिम के तहत विधायक और पूर्व उप मुख्यमंत्री सुदेश महतो ने सोनाहातू के स्टूडेंट्स को सोमवार को स्टूडेंट एक्सप्रेस का तोहफा दिया है। स्टूडेंट एक्सप्रेस आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो की तरफ से शुरू की गई निःशुल्क बस सेवा है, जो सिर्फ सोनाहातू प्रखंड के ग्रामीण स्टूडेंट्स के लिए है। सिल्ली विधानसभा क्षेत्र स्थित सोनाहातू प्रखंड के गांवों के गरीब स्टूडेंट्स की उच्च शिक्षा को ध्यान में रखकर सुदेश महतो की ओर से स्टूडेंट एक्सप्रेस बस सेवा शुरू की गई है। यह निःशुल्क बस सेवा सोनाहातू प्रखंड से चार से पाँच स्टॉपेज होते हुए रांची तक के लिए उपलब्ध रहेगी। आर्थिक रूप से कमजोर स्टूडेंट्स या जो किसी कारणवश शिक्षा के लिए रांची शहर की ओर नहीं पहुंच पा रहे हैं, अब वे स्टूडेंट्स रांची शहर में स्थित कॉलेजों में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए आसानी से जा सकेंगे। इस निःशुल्क बस सेवा का लाभ किसी भी वर्ग के बच्चे ले सकेंगे। सरायकेला में ज्वेलरी शॉप में हुई लूट मामले का खुलासा, बिहार निवासी चार अपराधी गिरफ्तार, लूटे गए ज्वेलरी समेत हथियार भी बरामद। सरायकेला जिले के आदित्यपुर थाना पुलिस ने जेवर दुकान में लूटकांड का खुलासा करते हुए चार अपराधियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में आशीष कुमार सिंह मुजफ्फरपुर, रुपेश झा उर्फ गोलू झा समस्तीपुर, अनुज कुमार झा वैशाली एवं पिंटू कुमार वैशाली शामिल हैं। इनके पास से एक सोने का चेन, दो सोने की अंगूठी, घटना में प्रयुक्त सात दशमलव बासठ एम एम का एक पिस्टल, ग्यारह जिंदा कारतूस, एक देसी कट्टा, सोना वजन करने वाला मशीन, पचास हजार नगद, मैगजीन, पाँच मोबाइल, घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल, हेलमेट, जूता, चप्पल वगैरह बरामद किया गया है। वहीं एसपी डॉक्टर विमल जय कुमार ने बताया है कि आदित्यपुर थाना के जो बड़ा गमरिया स्थित ईश्वरलाल जेवर की दुकान में तीन अज्ञात अपराधियों ने दुकान में घुसकर हथियार के बल पर दुकान से जेवर लूटकर फरार हो गए थे। साथ ही अपराधियों ने सीसीटीवी का डीवीआर भी लेकर चले गए थे।
डुमरी उपचुनाव, डुमरी से ही रवाना होंगे मतदान कर्मी, हेलीकॉप्टर का भी नहीं होगा प्रयोग। 5 सितंबर को होने वाले डुमरी उपचुनाव के मतदान को लेकर प्रशासनिक तैयारियां जारी है। सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जिले के डीसी और एसपी ने तैयारियों के संबंध में विस्तृत जानकारी दी। एसपी दीपक कुमार शर्मा ने कहा कि उपायुक्त को लेकर जो है माहौल ऐसा नहीं है कि मतदान कर्मियों को हेलीकॉप्टर से पहुंचाने की मदद पड़े, क्योंकि जो है अर्धसैनिक बलों का जो है ऑपरेशन जो नक्सल प्रभावित इलाकों में जो लगातार चल रहा है। एसपी ने कहा है कि निर्भीक मतदान को लेकर राज्य मुख्यालय से जितने सुरक्षा बलों की मांगे हुई थी वह उपलब्ध कराया जा रहा है। आदिवासी भाषा हो संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग को लेकर जंतर मंतर पर प्रदर्शन। देश में 40 लाख से अधिक आदिवासी हो भाषा का प्रयोग करते हैं। वर्षों से आदिवासी समाज हो भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल करने की मांग करता रहा है। सोमवार को इसी मांग को लेकर आदिवासी हो समाज युवा महासभा ने all India Ho language action committee के साथ मिलकर जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया। एक प्रदर्शन में झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा और जो छत्तीसगढ़ के हो समाज के हजारों लोग परंपरागत परिधान में शामिल हुए। पदाधिकारियों ने कहा है कि हो भाषा काफ़ी पुरानी है और इसका प्रयोग झारखंड के विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रम में हो रहा है। लिखित और मौखिक तौर पर हो भाषा में काफ़ी जो है साहित्य मौजूद है। इसकी किताबें जो है देवनागरी, जो है ओडिया, बंगाली और वारंग चिकी में उपलब्ध है। ओडिशा में प्राथमिक स्तर पर भाषा की पढ़ाई होती है। रंगदारी के लिए धनबाद में फायरिंग की घटना को अंजाम देने वाला प्रिंस खान गिरोह का सदस्य लक्की खान गिरफ्तार। धनबाद में रंगदारी वसूलने के लिए फायरिंग की घटना को अंजाम देने वाले अपराधी को धनबाद पुलिस के सहयोग से एटीएस ने पकड़ा है। गिरफ्तार अपराधी लक्की खान प्रिंस खान गिरोह का सक्रिय सदस्य है। आरोपी धनबाद के प्रसिद्ध क्लिनिक, लैब, मछली कारोबारी और कपड़ा दुकान पर गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया था। एटीएस की टीम ने धनबाद पुलिस के सहयोग से लक्की खान को धनबाद से गिरफ्तार किया गया है। लक्की खान प्रिंस खान के निर्देश पर रंगदारी नहीं देने वाले कारोबारियों पर फायरिंग की घटना को अंजाम देने में शामिल रहा है। अब तक की जानकारी में इसकी संलिप्तता धनबाद के प्रसिद्ध क्लिनिक, लैब, मछली कारोबारी रसीद महाजन एवं जो है कपड़ा दुकान जो है अप्सरा ड्रेसेस पर फायरिंग की घटना में शामिल होने की जानकारी मिली है। झारखंड एटीएस को चार नए डीएसपी और झारखंड जगुआर को मिले एक डीएसपी, अधिसूचना जारी। झारखंड एटीएस को चार डीएसपी और झारखंड जगुआर को एक नए डीएसपी मिले हैं। इस संबंध में झारखंड के डीजीपी ने अधिसूचना जारी कर दी है। प्रदीप कुमार, रोहित रंजन सिंह, रोहित कुमार रजवार और सुरेश प्रसाद यादव को झारखंड एटीएस में योगदान देने के लिए कहा गया है। वहीं धनंजय कुमार राम को झारखंड जगुआर में योगदान देने के लिए कहा गया है। धनबाद में पुरानी पेंशन लागू करने की मांग को लेकर रेल कर्मचारियों ने किया विरोध प्रदर्शन। धनबाद रेलवे स्टेशन में स्थित वैगन विभाग की जो कोचिंग कॉम्प्लेक्स में सोमवार को पुरानी पेंशन लागू करने की मांग को लेकर रेल कर्मचारियों ने विरोध प्रदर्शन किया। ईसीआरकेयू के केंद्रीय अध्यक्ष डी के पांडे ने बताया है कि एआईआरएफ के महामंत्री शिव गोपाल मिश्रा के निर्देश पर सभी शाखा, प्रमंडल और जोन स्तर पर विरोध प्रदर्शन किया गया, जिसमें एनपीएस को हटाकर के पुरानी पेंशन लागू करने की मांग को लेकर विरोध किया। इस दौरान ECRKU Dhanbad line branch द्वारा कर्मचारियों को जागरूक किया गया। छात्रवृत्ति के बकाया राशि का भुगतान जल्द करे राज्य सरकार। आजसू अखिल झारखंड छात्र संघ आजसू के प्रतिनिधिमंडल ने रांची विश्वविद्यालय उपाध्यक्ष अभिषेक शुक्ला के नेतृत्व में सोमवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नाम पर मुख्यमंत्री सचिवालय में मांग पत्र सौंपा गया, जिसमें कहा गया कि राज्य के लगभग सभी विश्वविद्यालय एवं महाविद्यालय में 50 प्रतिशत से अधिक छात्र छात्राओं को अब तक स्कॉलरशिप राशि की प्राप्ति नहीं हुई है, जिसे लेकर छात्र छात्राएं काफी परेशान हैं। अभिषेक शुक्ला ने कहा कि राज्य के जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनमें लगभग 60 से 70 प्रतिशत छात्र छात्राएं मध्यम वर्ग या निम्न वर्गीय घरों से आते हैं। ऐसे में उन्हें स्कॉलरशिप राशि नहीं मिलने से उनके एवं उनके परिवार के ऊपर आर्थिक बोझ बढ़ जाता है, जिससे उन्हें अपने आगे की पढ़ाई को लेकर कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। झारखंड के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में उन्नीस सौ बानवे सीट खाली, विद्यार्थी अब भी करा सकते हैं एडमिशन। झारखंड के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में उन्नीस सौ बानवे सीट रिक्त हैं। जिन विद्यालयों में सीट रिक्त हैं उनमें विद्यार्थी अब भी नामांकन ले सकते हैं। विद्यालयों में 1 जुलाई से कक्षाएं भी शुरू हो गई हैं। कई जो है विद्यालयों में नामांकन के बाद कुछ जो है विद्यार्थियों ने टीसी ले लिया है। राज्य सरकार द्वारा 80 विद्यालय को उत्कृष्ट विद्यालय के रूप में विकसित किया गया है। इन विद्यालयों को सीबीएसई से मान्यता दिलाई गई है। विद्यालय में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा ली गई थी। अब जो है जिन विद्यालयों में सीट रिक्त रह गई है वहां सीधा नामांकन लिया जा रहा है। राज्य के उत्कृष्ट विद्यालयों में कुल 13,580 सीट हैं। इनमें से अब तक 11,588 बच्चों ने नामांकन लिया है। विद्यालय में उन्नीस सौ बानवे सीट अब भी रिक्त हैं। विद्यालय में नामांकन प्रक्रिया जून में ही पूरी कर ली गई थी। नामांकन के लिए जो प्रवेश परीक्षा ली गई थी, प्रवेश परीक्षा में लगभग बयालीस हजार विद्यार्थी शामिल हुए थे। इतनी संख्या में आवेदन जमा होने के बाद भी विद्यालयों में सीट रिक्त हो गई है। चतरा के सिंदवारी गांव में अज्ञात अपराधियों ने युवक की मारी गोली, इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती। चतरा सदर थाना क्षेत्र के सिंदवारी गांव में अज्ञात अपराधियों ने एक युवक को गोली मारकर जख्मी कर दिया। घटना के बाद आनन फानन में उसे इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। युवक का नाम महेंद्र कुमार है और वह सदर प्रखंड के जो है राजगुरुवा गांव निवासी हरदयाल सिंह का पुत्र है। इन दिनों वह अपनी नानी के घर जो है सिंदवारी आया हुआ था, जहां सोमवार को यह घटना हुई। फिलहाल अब तक जो है कारणों और जो है घटना में शामिल अपराधियों की पहचान नहीं हो सकी है। सिविल जज परीक्षा नियुक्ति विज्ञापन पर विवाद पर अधिवक्ता मंच की मुख्यमंत्री को चिट्ठी दी कोर्ट जाने की धमकी। झारखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा निकाली गई सिविल जज नियमित नियुक्ति परीक्षा के विज्ञापन को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है। झारखंड अधिवक्ता मंच ने इस विज्ञापन में उम्र सीमा को लेकर दिए गए प्रावधान पर नाराजगी जताते हुए राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव को पत्र लिखकर इसे संशोधित करने की मांग की है। पिछले दिनों 138 सिविल जज के पदों पर नियुक्ति के लिए झारखंड लोक सेवा आयोग ने विज्ञापन जारी किया, जिसमें अधिकतम उम्र सीमा का कट ऑफ इकतीस जनवरी 2023 रखी गई है। इस परीक्षा में शामिल होने की चाहत रखने वाले युवा अधिवक्ताओं का मानना है कि झारखंड में अब तक चार बार सिविल जज की नियुक्ति परीक्षा हुई है, जो 2008, 2014, 2016 और 2018 में हुआ है। ऐसे में सरकारी प्रावधान के तहत अधिकतम उम्र सीमा 2018 के आधार पर होना चाहिए। बिहार एवं अन्य राज्यों का उदाहरण देते हुए अधिवक्ता मंच का मानना है कि उम्र सीमा की गणना पिछले परीक्षा आयोजन की तिथि को आधार मानकर किया जाना चाहिए। झारखंड अधिवक्ता मंच के जो है अध्यक्ष जो रविंद्र कुमार कहते हैं कि अगर सरकार इस पर निर्णय नहीं लेती है तो झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दाखिल कर गुहार लगाया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के भाई सहित 22 पर मुकदमा, नाबालिग से दुष्कर्म मामले में हाईकोर्ट ने सुरक्षित रखा था फैसला, अब सभी को करना होगा ट्रायल फेस। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के भाई गुड्डू गुप्ता सहित 22 लोगों को अब ट्रायल फेस करना होगा। सभी पर मानगो की नाबालिग के साथ दुष्कर्म करने का आरोप है। वहां की निचली अदालत ने सभी को आरोपी बनाए जाने का आदेश दिया था, जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के भाई गुड्डू गुप्ता सहित 22 लोगों ने हाईकोर्ट में निचली अदालत के आदेश को चुनौती दी थी। सोमवार को हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा है कि निचली अदालत का आदेश बिल्कुल सही है, इसमें हस्तक्षेप करने की जरूरत नहीं है, सभी को निचली अदालत में ट्रायल पेश करना होगा। 19 जनवरी 2018 को मानगो की नाबालिग के साथ दुष्कर्म मामले की प्राथमिकी दर्ज की गई थी। पीड़िता की मां ने गुड्डू गुप्ता, तत्कालीन डीएसपी अजय केरकेट्टा और तत्कालीन एमजीएम थाना प्रभारी इमदाद अंसारी सहित 22 लोग आरोपी बनाने के लिए जमशेदपुर की अदालत में आवेदन दिया था। हाईकोर्ट का ईडी को निर्देश, जांच जल्द करे पूरी। निलंबित आईएएस छविरंजन ने पीएमएलए कोर्ट के आदेश को हाईकोर्ट में दी थी चुनौती, अब 11 सितंबर को होगी सुनवाई। Prevention of money laundering act के तहत गिरफ्तार और निलंबित आईएएस अधिकारी छविरंजन की जमानत याचिका को स्पेशल कोर्ट ने खारिज कर दिया था। कोर्ट के इस आदेश को उन्होंने हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। सोमवार को इसी मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की कोर्ट में हुई, जहां सुनवाई के दौरान कोर्ट ने केस के जांच से संबंधित सवाल पूछे। कोर्ट ने इसी से जानना चाहा कि छविरंजन मामले की जांच का स्टेटस क्या है। कोर्ट ने ईडी को मौखिक रूप से निर्देश देते हुए जांच की प्रक्रिया जल्द पूरी करने को कहा है। अब इस मामले की अगली सुनवाई 11 सितंबर को होगी। निलंबित आईएएस छविरंजन की ओर से अधिवक्ता इंद्रजीत सिन्हा और अभिषेक चौधरी ने बहस की। मुख्यमंत्री के छोटे भाई की पत्नी ने पति पर मारपीट का लगाया आरोप, कहा हेमंत सोरेन के दिए पैसों से हो रहा गुजारा। झारखंड मुक्ति मोर्चा के सुप्रीमो शिबू सोरेन के छोटे भाई स्वर्गीय लालू सोरेन की बड़ी बहू अंजलि सोरेन ने अपने पति पर मारपीट करने का आरोप लगाया है। अंजलि सोरेन ने बोकारो महिला थाने में शिकायत की है। पुलिस ने अंजलि के पति जो है नित्यानंद सोरेन को नोटिस भेजा है। अंजलि ने यह भी बताया है कि छह महीना पहले सेक्टर छः थाने में भी ऑनलाइन मामला दर्ज कराया था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसके पति उसको घसीटते हैं, गाली गलौज करते हैं। अंजलि सोरेन ने कहा है कि सीएम हेमंत सोरेन के द्वारा दो बच्चों की परवरिश के लिए हर महीने दस हजार दिया जाता है, लेकिन इस परिवार की प्रताड़ना से अब मेरा दम घुटने लगा है। मेरे बच्चों का भविष्य बर्बाद हो रहा है। गोड्डा से तिरपन मवेशियों को पैदल बंगाल ले जा रहे थे तस्कर, पुलिस को देख हो गए फरार, मामला दर्ज। झारखंड के पाकुड़ जिले में स्थानीय थाना पुलिस ने रविवार की रात साढ़े दस बजे रानीपुर मोड़ के निकट छापेमारी कर तस्करी को ले जा रहे तिरपन गौवंशियों को जब्त कर लिया। अंधेरे के कारण तस्कर भागने में सफल हो गए। गौवंशियों को गोड्डा जिले के बांका मवेशी हाट से पैदल ही लाया जा रहा था। गौवंशियों को बंगाल ले जाने की तैयार थी। झारखंड पशुपालन पदाधिकारी कल्पना सिंह ने प्राथमिकी कराई है। प्रखंड पशुपालन ने सभी गौवंशियों को स्वास्थ्य जांच किया। पुलिस ने बताया कि गुप्त सूचना मिली थी कि गोड्डा के बांका मवेशी हाट से कुछ तस्करों द्वारा मवेशियों को खरीदकर पैदल ही ले जाया जा रहा है, जिसे रानीपुर के रास्ते बंगाल ले जाने की तैयारी है। सूचना पाकर पुलिस रानीपुर मोड़ के पास पहुंची। कुछ देर बाद देखा कि कुछ लोग गौवंशियों को पैदल ही ले जा रहे हैं। पुलिस को देखते ही सभी तस्कर भाग निकले। पुलिस गौवंशियों को जब्त कर थाने ले आई। आईएएस मंजूनाथ भजंत्री को पद से हटाने के मामले में हाईकोर्ट ने चुनाव आयोग से मांगा जवाब। देवघर के उपायुक्त रहते मंजूनाथ भजंत्री को पद से हटाने के election commission of India ECI के आदेश के खिलाफ दायर याचिका की सुनवाई झारखंड हाईकोर्ट में सोमवार को हुई। हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति राजेश कुमार की कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को तीन सप्ताह में प्रति शपथ पत्र दाखिल करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने मामले की सुनवाई 20 सितंबर निर्धारित की है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ओर से अधिवक्ता ए के सिंह एवं शिवम कुमार ने पैरवी की। वहीं राज्य सरकार की ओर से अधिवक्ता मनोज कुमार ने पैरवी की। डीसी देवघर मंजूनाथ ने याचिका में कहा है कि चुनाव आयोग ने उन्हें पद से हटाने का आदेश राज्य के मुख्य सचिव को भेजा है, जबकि किसी भी अधिकारी की पदस्थापन एवं जो है तबादले का अधिकार राज्य सरकार के पास है। चुनाव आयोग को सरकार के अधिकारी को इस तरह के आदेश देने का अधिकार नहीं है। धनबाद के सरायढेला में पिकअप वैन ने महिला को मारी टक्कर, इलाज के दौरान मौत। धनबाद के सरायढेला थाना क्षेत्र के जो है भुईफोड़ा मंदिर के पास का सोमवार को पिकअप वैन ने एक महिला को टक्कर मार दिया, जिसमें महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। महिला को स्थानीय लोगों की मदद से इलाज के लिए शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेजा गया, जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। फिलहाल महिला की पहचान नहीं हो पाई है। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि महिला जो है रोड पार कर रही थी, तभी पिकअप वैन ने टक्कर मारकर फरार हो गया। आनन फानन में लोगों ने अस्पताल भेजा, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना की सूचना जो है सरायढेला पुलिस को दी गई। मौके पर पुलिस पहुंचकर जांच में जुट गई है। झारखंड पुलिस और एसबीआई के बीच हुआ एमओयू। पुलिस मुख्यालय में सोमवार को डीजीपी अजय कुमार सिंह की उपस्थिति में भारतीय स्टेट बैंक के बीच पुलिस सैलरी पैकेज के लिए एक एमओयू किया गया।
इस एमओयू में डीजीपी की ओर से DIG budget doctor Shams Tabrez और एसबीआई की ओर से रांची जोन के डीआईजी देवेश मित्तल ने हस्ताक्षर कर एक दूसरे को एमओयू के दस्तावेज सौंपे। इस सैलरी पैकेज से पुलिस कर्मियों को निम्न सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। इसमें व्यक्तिगत दुर्घटना मृत्यु बीमा 50 लाख, स्थायी पूर्ण विकलांगता पर 50 लाख, स्थायी आंशिक विकलांगता पर 30 लाख, वायुयान दुर्घटना पर 1 करोड़ रुपए दिया जाएगा। साथ ही व्यक्तिगत दुर्घटना में मृत्यु होने पर आश्रित बच्चों के जो है उच्चतर शिक्षा के लिए बीमा राशि 10 लाख तथा अविवाहित बच्चों के विवाह के लिए भी बीमा राशि अधिकतम 10 लाख रुपए दिए जाने का प्रावधान है। इसके अलावा नक्सल हिंसा, उग्रवादियों, अपराधियों की ओर से घात लगाकर किए गए हमलों में शहीदों के आश्रितों को अतिरिक्त 10 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। कुड़माली भाषा की पढ़ाई शुरू करने की मांग। आदिवासी कुड़मी समाज झारखंड प्रदेश समिति के सोमवार को गोस्सनर कॉलेज के प्राचार्य से मुलाकात की। समिति का एक प्रतिनिधिमंडल झारखंड राज्य मुक्ति विश्वविद्यालय के जो है कुलपति से मिला। इस दौरान प्रतिनिधिमंडल ने महाविद्यालय व विद्यालय के दौरान जो है कुड़मी भाषा का पठन पाठन स्नातक व स्नातकोत्तर पर शुरू करने के लिए जो है सोच भी नहीं सकता। दोनों संस्थानों में इस बार जल्द सकारात्मक कार्रवाई का आश्वासन दिया गया है। समिति के प्रदेश अध्यक्ष जो बन्ना लाल महतो ने कहा है कि जो है गोस्सनर कॉलेज में कुड़माली भाषा का पठन पाठन शुरू होने से क्षेत्र में कुड़मी भाषा भाषी छात्र छात्राओं के लिए काफ़ी मदद मिलेगा।